Hello everyone, welcome back to my channel MK Glow Zone और मैं हूं ममता। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ पांच आसान तरीके आपका वजन कम करने के। जी हाँ, जिससे आपका वजन भी कम होगा, आप डिमोटिवेटेड भी नहीं होंगे और लॉन्ग टाइम तक इस चीज को आप कर पाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो, let's get start. सबसे पहले आपको मंथ और थ्री मंथ और सिक्स मंथ की जगह आपके वीकली गोल जो है सेट करने होते हैं कि मैं एक वीक में एक किलो वजन कम कर लूंगी। वीक में जो सेट करने होते हैं गोल्स, वो ऐसे करने होते हैं जो आप सच में अचीव कर सकें। अगर मैं लिख दूं कि मैं सात दिन में सात किलो वजन कम करूंगी तो क्या ये मुमकिन है? बिल्कुल भी नहीं है, किसी के लिए भी नहीं है। ठीक है, सात दिन में सात किलो वजन कम होना बहुत मुश्किल है। सात दिन में आप एक किलो वजन कम कर सकते हैं। इस अकॉर्डिंग अगर आप लगाएं तो एक महीने में आपका चार किलो तक वजन कम हो जाता है। तो वीकली गोल सेट कीजिए जिससे आपको ज्यादा डिसअपॉइंटमेंट भी नहीं होगी और ज्यादा लंबा पीरियड हो जाता है ना, जब जब एक महीने का पीरियड है तो बीच में कोई ना कोई चीट मील आप खा ही लेते हो या कुछ ना कुछ ऐसा हो ही जाता है जिसकी वजह से आपका वेट कम होना बंद हो जाता है। तो इसके लिए वीकली गोल को सेट कीजिए, इससे आप मोटिवेटेड भी रहेंगे और आपके जो टारगेट्स हैं वो भी अचीव होते चले जाएंगे। सेकेंड सेकेंड है अपना जो खाना है उसमें कार्ब्स को एकदम बाहर कर कर दीजिए। कार्ब्स जो है हमारी बॉडी को एनर्जी देता है, ये बिल्कुल सही बात है, इसीलिए हमें कार्ब्स की नीड भी होती है। लेकिन कार्ब्स ही एक ऐसा होता है जो वेट को बढ़ाने में भी हेल्प करता है। तो वेट लॉस अगर आप कर रहे हो तो आपको कार्ब्स की इतनी नीड नहीं होती है, आपको होती है प्रोटीन एंड फाइबर की नीड। ठीक है, आपको कार्ब्स की इतनी नीड नहीं होती तो आप रोटी चावल एक टाइम स्किप भी कर सकते हैं। लाइक रात को आप रोटी या चावल में से कुछ भी खाना ना खाएं, बल्कि सब्जी, दाल या साथ में ओट्स, दलिया आप ले सकते हो। लेकिन जो एकदम डायरेक्ट वाले फैट्स होते हैं ना, डायरेक्ट वाले कार्ब्स होते हैं, आप उसको बिल्कुल बंद कर दीजिए। रोटी चावल को रात के टाइम ना खाइए तो बहुत अच्छा है, खा रहे हैं तो बहुत लिमिटेड क्वांटिटी आप उसकी ले सकते हैं। थर्ड है, अपने खाने में प्रोटीन की मात्रा बढ़ाएं, क्योंकि प्रोटीन हमारा वेट लॉस करने में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। प्रोटीन एक ऐसी चीज है जिसको आप खा लेते हो ना, या प्रोटीन से चीजें, प्रोटीन वाली चीजें अगर आप खाते हो तो उससे क्या होता है, आपका जो पेट होता है वो काफी देर तक फुलफिल रहता है। तो इसके लिए आपको जो है प्रोटीन से भरा हुआ खाना और फाइबर से भरा हुआ खाना खाना है। फाइबर अगर आप अच्छी मात्रा में लेते हैं, खाना आप कम भी खाते हैं और फाइबर अगर अच्छा आपकी बॉडी में जाना जा रहा है तो आपको कॉन्स्टिपेशन की दिक्कत नहीं होगी। कई लोग कहते हैं कि हम डाइटिंग करना शुरू करते हैं या हम वेट लॉस करना शुरू करते हैं तो हमें कॉन्स्टिपेशन की दिक्कत हो जाती है। तो अगर आप फाइबर अच्छी मात्रा में लोगे और प्रोटीन अच्छी मात्रा में लोगे तो कभी भी आपको कॉन्स्टिपेशन की दिक्कत नहीं होगी, चाहे आप कितना भी कम खाना। अपनी बॉडी में फ्लूइड की मात्रा बढ़ाओ, मतलब पानी, लिक्विड चीजें आप जितना पी सकते हो उतना पियो, बजाय जूस को छोड़कर, है ना। जूस हमें नहीं पीना है, रॉ फ्रूट खाना है। जूस बिल्कुल भी नहीं पीना है, रॉ फ्रूट खाना है। उसकी जगह पे फाइबर युक्त जो रॉ फ्रूट्स होते हैं वो आप खा सकते हो।
आपको जूस नहीं पीना है। इसको छोड़ के बाकी आप लस्सी पी सकते हो, पानी पी सकते हो। पानी में जीरा मिलाकर एक लीटर पानी में थोड़ा सा जीरे का पानी बॉईल करके डाल दिया, वो पूरा दिन पी सकते हो। आप उसमें एक ग्रीन टी का पाउच डालकर पूरे पानी को बॉईल करके एक लीटर पानी बना के उसको भी पूरा दिन पी सकते हो। तो फ्लूइड की मात्रा में आपकी बॉडी में बिल्कुल प्रॉपर रहनी चाहिए। फ्लूइड ज्यादा बॉडी में जाता है तो सॉलिड चीज जो हम खाते हैं उसकी हमें कम नीड होती है, ठीक है। तो इसके लिए फ्लूइड आपकी बॉडी में बहुत अच्छी मात्रा में जाना चाहिए, जिसमें पानी, छाछ, ग्रीन टी वाला पानी, जीरा वाटर, सौंफ वाटर, कुछ भी हो सकता है। आपकी बॉडी में बस फ्लूइड जाना चाहिए। ओके, जूसेस नहीं जाने चाहिए, जस्ट फ्लूइड, जस्ट पानी और फीका, फीकी चीजें जानी है, मीठी नहीं जानी है, ठीक है। लस्सी वस्सी पीने मत लग जाना आप बैठ के। है last but not the least, exercise. Exercise, walk, dancing, कुछ भी एक ऐसी एक्टिविटी जो आपकी ऊपर से लेकर नीचे तक पूरी बॉडी को मूव करे, कोई भी एक ऐसी चीज। आपके पास टाइम नहीं है, आप घर से लेकर जहां पर आप रिक्शा करते हो, मेट्रो पकड़ते हो, बस पकड़ते हो, वहां तक आप सुबह पैदल जाओ और शाम को वहीं से पैदल घर आओ। बिल्कुल कोई रिक्शा लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इतना आप कर सकते हो। उसके अलावा पाँच दस मिनट आप डांसिंग कर सकते हो। डांसिंग एक ऐसा आ, मेरे हिसाब से मुझे लगता है एक ऐसी चीज है जो आपकी हेड टू टो पूरी बॉडी को मूव करता है, तो आप डांसिंग कर सकते हो। उसके साथ साथ अगर आपके घर में जगह है, आपकी गलियों में जगह है, तो आप वॉक कर सकते हो। रात को दस पंद्रह मिनट की वॉक से स्टार्ट कीजिए, फिर धीरे धीरे अपने आप वो बढ़ती चली जाएगी, आपको अच्छा लगने लगेगा। ओके, तो कुछ भी एक ऐसी एक्टिविटी जो आपकी पूरी बॉडी को मूव करे दिन में कम से कम आधा घंटा, तो वो एक्टिविटी आप जरूर। ये एक्सरसाइज और ये सब करने का मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी खा सकते हैं। ट्वेंटी परसेंट ही होता है एक्सरसाइज का असर, अस्सी परसेंट सिर्फ आपके खाने का होता है। तो इसके लिए खाने पे भी कंट्रोल करना बहुत ज्यादा जरूरी है। ओके फ्रेंड्स, ये पांच तरीके अगर आपने अपना लिए ना तो डेफिनेटली आपको पतले होने से कोई भी नहीं रोक सकता। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी वीडियो? वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।